Hello friends, welcome back to Edu Hub. Edu hub online classes में आपका स्वागत है दोस्तों। मेरा जो आज की क्लास है दोस्तों वो है राजस्थान की सिंचाई परियोजना के ऊपर। आज हम राजस्थान की सिंचाई परियोजना को देखने वाले हैं दोस्तों। तो प्लीज़ मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, आप मेरे साथ इस वीडियो के अंत तक बने रहें, तभी आपका जो ये राजस्थान की सिंचाई परियोजना है ये पूरा कंप्लीट हो पाएगा दोस्तों। ठीक है, मेरे को आपको ये बताने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों कि गवर्नमेंट जॉब कितना ज़्यादा ज़रूरी है आप सब लोगों के लिए। आप खुद ये देख सकते हो इस महामारी जो कोरोना अभी चल रहा है दोस्तों, इसके अंदर एक गवर्नमेंट सेक्टर में काम करने वाला व्यक्ति और एक प्राइवेट सेक्टर में काम करने वाले व्यक्ति में कितना फ़र्क आ चुका है। प्राइवेट वालों की जॉब तक चली गई है जब और उनको कोई सैलरी भी नहीं दे रहा है दोस्तों। लेकिन यहीं पे जो गवर्नमेंट सेक्टर में जो लोग लगे हुए हैं, जो काम कर रहे हैं, उनकी सैलरी टाइम टू टाइम आ रही है दोस्तों। इसलिए ही मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूंगा कि आप जो है एक अपना लाइफ का टारगेट बना के चलें कि आपको एनी how किसी भी गवर्नमेंट जॉब के अंदर सेलेक्ट होना ही होना है। ठीक है, तो इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू रखें, मेरी इस क्लास को जरूर देखें। राजस्थान की सिंचाई परियोजना जो अपने आप में ही बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट टॉपिक है दोस्तों। तो चलें स्टार्ट करते हैं हम राजस्थान की सिंचाई परियोजना। राजस्थान की जो सिंचाई परियोजना है दोस्तों उसके बारे में हम क्या देखेंगे। पहले हम देखना चाहेंगे राजस्थान की सिंचाई परियोजना के माध्यम कौन-कौन से हैं। That means Rajasthan में जो सिंचाई की जाती है दोस्तों वो किन किन तरीकों से की जाती है, सिंचाई करने के कौन-कौन से साधन का प्रयोग किया जाता है, पहले हम इन सब चीजों के ऊपर डिस्कस करना चाहेंगे। ठीक है, तो राजस्थान में अगर सिंचाई की बात की जाए तो नलकूप, नहर, कुएं और तालाब, नलकूप, नहर, कुएं और तालाब के द्वारा की जाती है दोस्तों। नलकूपों के द्वारा बयालीस परसेंट सिंचाई होती है, नहर के द्वारा तीस परसेंट सिंचाई होती है, कुओं के द्वारा चौबीस परसेंट सिंचाई होती है दोस्तों, और तालाब के द्वारा एक परसेंट सिंचाई होती है। तो राजस्थान में सिंचाई परियोजना को, सिंचाई परियोजना के जो माध्यम हैं वो चार माध्यम है दोस्तों। इन चार माध्यमों के द्वारा राजस्थान में सिंचाई होती है, नलकूप, नहर, कुएं और तालाब। नलकूपों के द्वारा बयालीस परसेंट, नहर के द्वारा तीस परसेंट, कुओं के द्वारा चौबीस परसेंट और तालाब के द्वारा एक परसेंट होती है दोस्तों। ठीक है, अब देखो, मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि जो ये माध्यम है, इन माध्यम से सबसे ज्यादा किस जिले में सिंचाई की जाती है। देखो, नलकूप से जयपुर शहर में सबसे ज्यादा सिंचाई होती है। नहर से गंगानगर जो जिला है दोस्तों, नहर के द्वारा गंगानगर जिले में सबसे ज्यादा सिंचाई होती है। कुओं से भी जयपुर, नलकूप और कुओं से जयपुर में सबसे ज्यादा सिंचाई होती है दोस्तों। और नहर के द्वारा गंगा नहर, गंगा नहर में, गंगानगर में नहर के द्वारा सिंचाई होती है। गंग नहर जो है, जिसने ही गंगानगर को हरा भरा बनाया है, फलों की टोकरी कहा जाता है, अन्नागार कहा जाता है गंगानगर को। उस ये सब कहने का एकमात्र रीजन गंग नहर ही है दोस्तों। ये गंगानगर में जब ये गंग नहर आया, इसके बाद से ही जो है गंगानगर में हरियाली होने लगी। तो नलकूप और कुओं के द्वारा जयपुर में और नहरों के द्वारा गंगानगर में और तालाब से भीलवाड़ा में सिंचाई की जाती है। देखो, ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है कि इस टॉपिक का, इसलिए इसको आपको बहुत ही ध्यान से याद करना चाहिए दोस्तों। और अगर मैं आपको ये याद कराने में सक्षम हूँ, जैसे अगर राजस्थान में सिंचाई परियोजना की बात की जाए तो वो चार माध्यमों से होती है, नलकूप, नहर, कुएं और तालाब। सबसे ज्यादा जो नलकूप और कुओं से सिंचाई जयपुर में, सबसे ज्यादा नहर से सिंचाई गंगा नहर में और तालाब से सिंचाई भीलवाड़ा जिले में। क्लियर है? अब हम राजस्थान की बहुउद्देशीय परियोजना के ऊपर डिस्कस करेंगे। इसमें आता है नदी घाटी बहुयोजना, बहुउद्देशीय परियोजना और नहर घाटी बहुउद्देशीय परियोजना। ठीक है, नदी और नहर जो बहुउद्देशीय परियोजनाएं हैं, दो तरह की परियोजनाएं आती है दोस्तों। बात करते हैं हम भाखड़ा नांगल बहुउद्देशीय परियोजना के बारे में। किसके बारे में? भाखड़ा नांगल बहुउद्देशीय परियोजना के बारे में। ये भाखड़ा नांगल जो है, ये सहयोग कौन कर रहा है? पंजाब, हरियाणा और राजस्थान में संयोग हो रहा है। किसमें? पंजाब में, हरियाणा में और राजस्थान में। नदी कौन सी है दोस्तों? सतलज नदी। कौन सी नदी? सतलज नदी के द्वारा। ठीक है, राजस्थान का जो हनुमानगढ़ जिला है वो जो है भाखड़ा नांगल बहुउद्देशीय परियोजना से लाभान्वित है। मतलब मैं आपको ये समझाना चाह रहा हूं दोस्तों, जो ये भाखड़ा नांगल बहुउद्देशीय परियोजना है इससे राजस्थान का हनुमानगढ़ जिला लाभान्वित है। हनुमानगढ़ जिले को सबसे ज्यादा लाभ होता है भाखड़ा नांगल बहुउद्देशीय परियोजना से। समझ रहे हो दोस्तों आप? आप देखो मैंने जो ये नोट्स बनाए ना, बहुत ही इफेक्टिव नोट्स बनाए हैं, सटीक चीजें आपको याद करा के छोड़ूंगा। जो चीजें आपको एग्जाम के लिए काम आएगी उन चीजों को मैं आपको याद करा के ही छोड़ूंगा दोस्तों। तो जो भाखड़ा नांगल बहुउद्देशीय परियोजना है उससे राजस्थान का हनुमानगढ़ जिला जो है वो लाभान्वित होता है, हनुमानगढ़ जिले को लाभ होता है। और भाखड़ा नांगल बहुउद्देशीय परियोजना जो है दोस्तों वो सतलज नदी पर है, ठीक है। सतलज नदी पर दो बांध बने हैं, ठीक है, इसमें दो बांध बनाए गए हैं। कौन सी नदी पर? सतलज नदी पर। पहला बांध भाखड़ा बांध, पहला बांध भाखड़ा बांध जो कि 17 नवंबर 1948 में आधारशिला पंडित जवाहरलाल नेहरू ने रखी थी। सतलज नदी पर कितने बांध हैं मित्रों? दो बांध बने हुए हैं दोस्तों। पहला बांध भाखड़ा बांध जो 17 नवंबर 1948 में इसकी आधारशिला पंडित जवाहरलाल नेहरू ने रखी है। यह भारत की सबसे ऊंचा गुरुत्वीय बांध है। नेहरू जी ने इसे चमत्कारी विराट वस्तु कहा है दोस्तों, ठीक है। और गोविंद सागर झील जो है हिमाचल में भाखड़ा बांध के पीछे बना हुआ है दोस्तों। क्लियर? देखो मैं आपको क्या बताना चाह रहा हूं दोस्तों, भाखड़ा नांगल बहुउद्देशीय परियोजना जो है सतलज नदी पर बनी हुई है दोस्तों। और इस जो बहुउद्देशीय परियोजना है भाखड़ा नांगल बहुउद्देशीय परियोजना से हनुमानगढ़ जो जिला है राजस्थान का उसको सबसे ज्यादा लाभ हुआ है। सतलज नदी पर दो बांध बने हुए हैं, कितने? दो। पहला है भाखड़ा, भाखड़ा बांध जो है 17 नवंबर 1948 में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने इसकी आधारशिला रखी थी। यह कौन सा भाखड़ा बांध भारत का, राजस्थान का नहीं, भारत का सबसे ऊंचा गुरुत्वीय बांध है। नेहरू जी ने इसे चमत्कारी विराट वस्तु कहा है। क्या कहा है? चमत्कारी विराट वस्तु कहा है दोस्तों। किसने कहा? नेहरू जी ने कहा। देखो दोस्तों, मैं आपको एक चीज समझाना चाहूंगा, पिछले दो साल के एग्जाम से जो है सबसे ज्यादा स्टेटमेंट पूछे जाने लगे हैं, इसलिए जो कि जो अब आगे वा, आने वाले एग्जाम है उसमें भी इनकी संभावनाएं बढ़ गई है। इसलिए आप ध्यान रखो कि किसी का भी कोई स्टेटमेंट किसी वस्तु, किसी स्थान, किसी जिले के विशेष के लिए आता है तो उसको आपको ध्यान रखना बेहद जरूरी है। तो नेहरू जी ने भाखड़ा बांध को चमत्कारी विराट वस्तु कहा है और नेहरू जी ने ही इसकी आधारशिला रखी थी दोस्तों। आगे देखो, गोविंद सागर झील हिमाचल में भाखड़ा बांध के पीछे बनी हुई है। भाखड़ा नांगल बांध जो कि भारत की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय परियोजना है। बहुउद्देशीय का मतलब जिसका केवल एक उद्देश्य ना होकर अनेक उद्देश्य हैं, उसे ही बहुउद्देशीय परियोजना कहा जाता है मित्रों। तो जो भाखड़ा नांगल बांध है भारत की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय परियोजना है। भाखड़ा बांध बिलासपुर में हिमाचल प्रदेश में है दोस्तों। ठीक है, भाखड़ा बांध कहाँ? बिलासपुर में, हिमाचल प्रदेश में। दूसरा बांध कौन सा है? नागल बांध, जो कि रोपड़ पंजाब में 1952 में किया गया, जिसकी स्थापना 1952 में कहाँ पे? रोपड़ पंजाब में स्थापित किया गया। और इसकी ऊंचाई कितनी है मित्रों? 29 मीटर है इसकी ऊंचाई। किसकी? नागल बांध की जो ऊंचाई है वो है 29 मीटर। बताओ दोस्तों, कोई कंफ्यूजन? एकदम क्लियर, टकाटक क्लियर करा दिया है मैंने आपको ये पूरा भाखड़ा नांगल बहुउद्देशीय परियोजना। कहीं पे भी कुछ भी कंफ्यूजन, कंफ्यूजन होता है आप मेरे टेलीग्राम चैनल पे जुड़े, उसमें आप मुझसे बात कर सकते हैं। मेरा नंबर है, मुझे डायरेक्ट कॉल कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप ग्रुप है, उसमें मुझसे बात कर सकते हैं दोस्तों। ठीक है, तो आगे चलो। भाखड़ा नांगल बांध एक बहुउद्देशीय परियोजना है। पॉइंट पॉइंट में याद करो, बहुउद्देशीय परियोजना है। सतलज नदी ध्यान रखो, हनुमानगढ़ जिला लाभान्वित होता है, ध्यान रखो। तीन चीजें हो गई। आगे देखो, इसका जो पहला बांध है भाखड़ा बांध, उसकी नींव पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 17 नवंबर 1948 में रखी थी। आगे बात करते हैं, नेहरू जी ने इसे चमत्कारी विराट वस्तु कहा है। आगे बात करेंगे, भाखड़ा नांगल बांध जो है भारत की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय परियोजना है दोस्तों। आगे बात करें कि भाखड़ा बांध जो है वो बिलासपुर हिमाचल प्रदेश में है। और दूसरा, ये तो हो गया पहला बांध, दूसरा बांध की बात करें तो वो है नागल बांध। नागल बांध जो है रोपड़ पंजाब में 1952 में स्थापित किया गया। क्लियर? अब हम आगे चलेंगे। माही बजाज सागर परियोजना, माही बजाज सागर परियोजना, माही बजाज सागर परियोजना जो है दोस्तों वो राजस्थान और गुजरात दोनों की संयुक्त परियोजना है। मतलब कि ये परियोजना जो है राजस्थान में भी है और गुजरात में भी है, दोनों स्टेट साथ में काम कर रही है दोस्तों। इसमें राजस्थान का 45% और गुजरात को 55% मिल रहा है। That means आपको समझ में आ गया होगा कि माही बजाज सागर परियोजना से गुजरात को लाभ हो रहा है। ठीक है, गुजरात और राजस्थान दोनों की संयुक्त परियोजना है। राजस्थान को 45% और गुजरात को 55% मिल रहा है। ठीक है, लेकिन विद्युत, इसमें से जो विद्युत उत्पादन होगा उसका 100% राजस्थान को ही मिलेगा। ये भी ध्यान रखो, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है दोस्तों आने वाले एग्जाम में कि माही बजाज सागर बांध जो है इस परियोजना से जो विद्युत का उत्पादन होगा क्या उसका रेशियो भी 45 और 55% होगा? तो आप बोलोगे नहीं जी, इसका तो 100% ही राजस्थान को ही मिलेगा। मतलब जितना भी विद्युत उत्पादन होगा इस परियोजना से सारा का सारा राजस्थान को ही मिलेगा दोस्तों। क्लियर? आगे देखें, निर्माण माही नदी पर किया गया। नदी कौन सी? माही बजाज सागर परियोजना कौन सी नदी पर? माही नदी पर। भाखड़ा नांगल जो बहुउद्देशीय परियोजना कौन सी नदी पर? सतलज नदी पर। तो ये भी ध्यान रखो दोस्तों। तो ये कौन सी नदी? माही नदी। आदिवासी क्षेत्र की सबसे बड़ी परियोजना है और सर्वाधिक लाभ जो है वो बांसवाड़ा जिले को होता है।
भाखड़ा नांगल बांध परियोजना से जो हनुमानगढ़ जिले को लाभ होता है, उधर ही दूसरी तरफ माही बजाज सागर बांध से जो है आपको बांसवाड़ा जिले को सबसे ज्यादा लाभ होता है। और आदिवासी जो क्षेत्र है या आदिवासी क्षेत्र में सबसे बड़ी परियोजना अगर आपको पूछी जाए तो वो है माही बजाज सागर परियोजना। अब देखो, माही बजाज सागर पर 3 बांध परियोजनाएं हैं। कितनी? 3 बांध परियोजना है दोस्तों। माही बजाज सागर में जो बांध है ये कहाँ पे स्थित है? इसकी स्थिति है बोरखेड़ा बांसवाड़ा में स्थित है। माही बजाज सागर बांध जो कि बोरखेड़ा बांसवाड़ा में स्थित है, राजस्थान की सबसे लंबी बांध परियोजना माही बजाज सागर बांध जो है राजस्थान की सबसे लंबी बांध परियोजना है दोस्तों। आदिवासी क्षेत्र की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय। देखो आप तो एक चीज को ध्यान रख लो दोस्तों, याद कर लो इस चीज को, माही बजाज सागर आदिवासी क्षेत्र को लाभ पहुंचाएगा और आदिवासी क्षेत्र है बांसवाड़ा। तो आपको समझ में आ गया होगा कि माही बजाज सागर बांध से, सागर परियोजना से बांसवाड़ा जिला ही लाभान्वित होगा। तो इसके 3 चरण हैं दोस्तों, ठीक है। इसमें 3 बांध बनाए हुए हैं। माही बजाज सागर परियोजना में 3 बांध बनाई गई हैं। पहला बांध है आपको मिलेगा बोरखेड़ा बांसवाड़ा में, ठीक है। यह राजस्थान की सबसे लंबी बांध परियोजना है और आदिवासी क्षेत्र की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय परियोजना है। दूसरा, कागदी पिकअप बांध। कागदी पिकअप बांध की स्थिति कहाँ है? बांसवाड़ा में है। इस माही का पिकअप बांध कहते हैं। देखो, कागदी पिकअप बांध जो है बांसवाड़ा में ही स्थित है और इस माही को, इस बांध को माही का पिकअप बांध कहा जाता है दोस्तों। तीसरी बांध परियोजना जो कि कडाना बांध परियोजना है। तीसरी बांध परियोजना कौन सी? कडाना बांध परियोजना। ये गुजरात में स्थित है और माही नदी पर स्थित है। जल विद्युत निर्मित परियोजना है। ये क्या है? ये जल विद्युत निर्मित परियोजना है दोस्तों, ठीक है। तो अब बोलो कोई कंफ्यूजन आपको? तो इसमें 3 बांध कौन-कौन से बने हुए हैं? पहला बांध है माही बजाज सागर बांध, दूसरा है कागदी पिकअप बांध। पहला स्थित है बोरखेड़ा बांसवाड़ा में, दूसरा जो है कागदी पिकअप बांध बांसवाड़ा में, यह माही का पिकअप बांध है। तीसरा है दोस्तों कडाना बांध जो गुजरात में स्थित है और जल विद्युत निर्मित परियोजना इसमें है। और आपको मैंने पहले बताया था कि माही बजाज सागर परियोजना से जितना भी विद्युत या इलेक्ट्रिसिटी का उत्पादन होगा वो 100% राजस्थान को मिलेगा। क्लियर? तो एक बार हम इसका रिव्यू कर लेते हैं दोस्तों। माही बजाज सागर बांध परियोजना जो कि राजस्थान और गुजरात की संयुक्त परियोजना है, राजस्थान और गुजरात दोनों स्टेट की संयुक्त परियोजना है। इसमें राजस्थान को 45% और गुजरात को 55% मिलेगा, लेकिन विद्युत का भी, विद्युत जो है उसका डिवाइडेशन नहीं होगा, वो 100% राजस्थान को दिया जाएगा दोस्तों। ठीक है, आगे निर्माण किस नदी पर है? माही नदी पर है। आदिवासी क्षेत्र को लाभ देगा और सर्वाधिक लाभ वाला जिला बांसवाड़ा है। तो आपसे ये पूछा जा सकता है दोस्तों कि भाखड़ा नांगल बांध से सबसे लाभान्वित जिला हनुमानगढ़ और माही बजाज सागर परियोजना से लाभान्वित जिला तो आप बोलोगे बांसवाड़ा जिला। अब बात करते हैं कि माही बजाज सागर पे तीन बांध परियोजना है। कितनी? वन टू थ्री, तीन बांध परियोजना है। कौन कौन सी? पहला है माही बजाज सागर बांध परियोजना जो राजस्थान की सबसे लंबी बांध परियोजना है दोस्तों, और यह बोड़खेरा बांसवाड़ा में स्थित है। ठीक है, आदिवासी क्षेत्र की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय परियोजना है। दूसरी बांध है कागदी बांध जो कि बांसवाड़ा में है, इसको माही का पिकअप बांध कहा जाता है। तीसरी बांध है कडाना बांध परियोजना जो गुजरात में स्थित है और इससे जल विद्युत का निर्माण होता है दोस्तों। तो हमने दो परियोजनाएं पढ़ ली ही है दोस्तों, भाखड़ा नागर सागर बहुउद्देशीय परियोजना और बजा, माही बजाज सागर परियोजना। तो आप देख रहे हो दोस्तों कितना इजी टॉपिक है। मेरे को ऐसा लग रहा था कि यह बहुत ही डिफिकल्ट टॉपिक है आप लोगों के लिए। मुझे इस टॉपिक को बनाने के लिए बहुत सारे लोगों से रिक्वेस्ट मिली थी कि सर प्लीज आप मुझे जो राजस्थान की सिंचाई परियोजना है उसके ऊपर लेक्चर बनाएं। तो मैंने इस लेक्चर को देख के इतना इजी इतना स्मूथ बना के आपको मैं याद करवा रहा हूं जिसकी कोई हद नहीं, एक बार पढ़ते ही आपको याद हो जाएगा दोस्तों। तीसरी है चंबल नदी घाटी परियोजना। चंबल नदी घाटी परियोजना जो मध्य प्रदेश और राजस्थान की संयुक्त प्रोजेक्ट है। यह मध्य प्रदेश और राजस्थान का संयुक्त प्रोजेक्ट है।
इसमें दोनों स्टेट को 50-50% ही मिलेगा। कितना मिलेगा? मध्य प्रदेश को भी 50% और राजस्थान को भी 50%। जो चंबल नदी घाटी परियोजना है वो मध्य प्रदेश और राजस्थान की संयुक्त परियोजना और दोनों को 50-50 मिलेगा। अब बात आती है ये शुरू कब हुई, तो ये 1953 से 1954 में शुरू हुई थी दोस्तों। ठीक है, तो चंबल नदी घाटी जो परियोजना है वो 1953 से 54 के मध्य शुरू हुआ था। इसका निर्माण भी 3 चरणों में हुआ है। ठीक है, इसका निर्माण भी 3 चरणों में हुआ है दोस्तों, और तीनों चरणों से विद्युत का उत्पादन होता है। ये चीज ध्यान रखना दोस्तों, यह एकमात्र बांध परियोजना है जिससे तीनों बांधों से ही हमें पानी या विद्युत मतलब विद्युत उत्पादन होता है। ठीक है, तो टोटल कितना विद्युत उत्पादन हो रहा है? 386 मेगावाट। देखो ये चीज इंपॉर्टेंट है, जो फैक्ट इंपॉर्टेंट है उनको याद करना बहुत जरूरी होता है। जो ये बांध है दोस्तों चंबल नदी घाटी परियोजना, इससे हमें टोटल 386 मेगावाट जो विद्युत मिलता है, इसमें से 193 मेगावाट जो, अ, मध्य प्रदेश को मिलेगा और 193 मेगावाट राजस्थान को मिलेगा। अब आप बोलोगे क्यों मिलेगा? क्यों? क्योंकि हमने पहले ही ये चीज देख ली है कि इससे 50-50% दोनों स्टेट को मिलेगा। कौन-कौन से को? मध्य प्रदेश को और राजस्थान को। ये मध्य प्रदेश और राजस्थान की संयुक्त परियोजना है दोस्तों, इसलिए ही इसमें दोनों को 50-50% ही मिलेगा। टोटल विद्युत का उत्पादन 386 मेगावाट है। जो इसका प्रथम चरण था दोस्तों, उसमें दो बांध बने। कौन-कौन से? गांधी सागर बांध और कोटा बैराज। प्रथम चरण में दो बांध बनाए गए, गांधी सागर बांध और कोटा बैराज। सेकंड चरण में बना राणा प्रताप सागर बांध। थर्ड चरण में बना जवाहर सागर बांध। ठीक है, तो आपको देख रहे हो कितना इजी तरीके से मैंने याद करा दिया। क्या-क्या बातें हुई एक बार देखो। चंबल नदी घाटी परियोजना की बात कर रहे हैं, इसमें मध्य प्रदेश और राजस्थान दो स्टेटों को 50-50% का जो है, अ, हिस्सा मिलेगा और ये मध्य प्रदेश और राजस्थान दोनों का संयुक्त प्रोजेक्ट है, जॉइंट प्रोजेक्ट है। इसकी शुरुआत जो है 1953 से 1954 में हुई और इसका निर्माण 3 चरणों में हुआ, यानी 3 स्टेप के अंदर इसका निर्माण हुआ दोस्तों। टोटल विद्युत का उत्पादन चंबल नदी घाटी परियोजना से 386 मेगावाट है, 386 मेगावाट है। इसमें से 193 मेगावाट एमपी को और 193 मेगावाट राजस्थान को मिलेगा दोस्तों। प्रथम चरण में गांधी सागर बांध और कोटा बैराज बना, द्वितीय चरण में राणा प्रताप सागर बांध बना और थर्ड चरण में जवाहर सागर बांध बना। कोटा बैराज जो है दोस्तों वो चंबल की सिंचाई बांध कहा जाता है, मतलब कोटा बैराज एक सिंचाई बांध भी कहा जाता है। कोटा बैराज को आप चंबल की सिंचाई बांध कहते हो। इस कोटा बैराज में से दो नहरें निकलती है, एक बाईं ओर से एक दाईं ओर से। दो नहरें, एक बाईं ओर से और एक दाईं ओर से। बाईं ओर से जो निकलती है वो है कोटा और बूंदी, और दाईं ओर से जो निकलती है वो है कोटा, बारा और एमपी। जो कोटा बैराज है दोस्तों, चंबल की सिंचाई बांध कहा जाता है। इससे हमें दो नहरें निकलती है, एक बाईं ओर से और एक दाईं ओर से। जो बाईं ओर से निकलती है वो कोटा बूंदी में, और जो दाईं ओर से निकलती है वो कोटा, बारा और एमपी में। ठीक है, आगे देखें गांधी सागर बांध परियोजना। जो गांधी सागर बांध है दोस्तों, इसका प्रथम चरण 1959 में मध्य प्रदेश की मंदसौर जिले में मानपुरा भानपुरा पठारों के मध्य बनाया गया है। गांधी सागर बांध इसका प्रथम चरण fifteen ninety five, fifteen, nineteen fifty nine में उन्नीस सौ उनसठ के अंदर मध्य प्रदेश की मंदसौर जिले के मानपुरा व भानपुरा पठारों के मध्य बनाया गया है। इससे एक सौ पंद्रह, एक सौ पंद्रह मेगावाट विद्युत उत्पादित होती है। 115। यह बांध राजस्थान के किसी भी जिले में नहीं है दोस्तों। जो गांधी सागर बांध है यह मध्य प्रदेश के मंदसौर जिले के मानपुरा व भानपुरा पठारों के मध्य बना हुआ है। तो आपसे ये पूछा जा सकता है दोस्तों कि ये जो गांधी सागर बांध है ये कहाँ बना हुआ है, तो ये मध्य प्रदेश की मंदसौर जिले के मानपुरा और भानपुरा जो पठार है उसके बीच में बनाया गया है। और गांधी सागर बांध से हमें 115 मेगावाट विद्युत उत्पादन होता है।
यह बांध राजस्थान के किसी भी जिले में नहीं है दोस्तों। अब हम बात करेंगे राणा प्रताप सागर बांध की। राणा प्रताप सागर बांध जो है दोस्तों वो रावत भाटा के चूलिया जलप्रपात के पास स्थित है। इसकी स्थिति क्या है? रावत भाटा के चूलिया जलप्रपात के पास में स्थित है दोस्तों। और कनाडा के सहयोग से परमाणु विद्युत गृह बनाया गया है। राजस्थान का यह प्रथम परमाणु विद्युत गृह है दोस्तों। यह राजस्थान का प्रथम परमाणु विद्युत गृह है। कहाँ पे? रावत भाटा में। अब देखो, तारापुरा महाराष्ट्र में बनाया गया है। इसकी भराव क्षमता जो है वो सर्वाधिक है दोस्तों। और 1970 में निर्मित कर राष्ट्र को सौंपा गया। 1970 में इसका निर्माण हो गया और राष्ट्र को सौंप दिया गया। तो हमने क्या देखा दोस्तों, राणा प्रताप सागर बांध जो है वो रावत भाटा के चूलिया जलप्रपात पे बना हुआ है और कनाडा के सहयोग से परमाणु विद्युत गृह है दोस्तों। राजस्थान की प्रथम परमाणु विद्युत गृह जो है यही है दोस्तों। ठीक है, भराव क्षमता, जो इसकी भराव क्षमता है वो भी सबसे ज्यादा है। किसकी? राणा प्रताप सागर बांध की। और 1970 में इसका निर्माण कराकर राष्ट्र को सौंप दिया गया था दोस्तों। ठीक है, अब हम बात करेंगे दोस्तों जवाहर सागर बांध की। जवाहर सागर बांध बोरावास कोटा के अंदर है। कहाँ है? बोरावास कोटा में स्थित है। और यह एक पिकअप बांध है दोस्तों। कौन सा बांध है? यह एक पिकअप बांध है दोस्तों। तो अब मेरे को लगता है दोस्तों ये जो चंबल नदी घाटी परियोजना है ये आपको समझ में आ गई होगी। ठीक है, एक बार और रिव्यू कर लेते हैं हम। चंबल नदी घाटी परियोजना मध्य प्रदेश और राजस्थान की संयुक्त परियोजना है। इसमें से राजस्थान को भी 50% और मध्य प्रदेश को भी 50% मिलेगा। इसकी शुरुआत 1953 से 54 में हुई थी। इसका निर्माण 3 चरणों में हुआ था और जो इससे टोटल विद्युत का उत्पादन 386 मेगावाट है, 386 मेगावाट है। अब इसमें से क्या होगा दोस्तों, 193, एक सौ तिरानवे मेगावाट मिलेगा एमपी को और एक सौ तिरानवे मेगावाट ही मिलेगा राजस्थान को। ठीक है, अब इनके तीन चरण देखो। फर्स्ट चरण में गांधी सागर बांध और कोटा बैराज। सेकंड चरण में आपको मिलेगा राणा प्रताप सागर बांध और थर्ड चरण में आपको मिलेगा जवाहर सागर बांध। तीन बांध है, ठीक है, तीन चरणों के अंदर इसकी जो इस पे काम हुआ। ठीक है, पहला चरण गांधी सागर बांध और कोटा बैराज। तो कोटा बैराज एकमात्र जो है सिंचाई बांध कहा जाता है। कोटा बैराज को चंबल का सिंचाई बांध कहा जाता है। कोटा बैराज से दो नहरें निकलती है, एक नहर बाईं ओर, दूसरी नहर दाईं ओर। जो बाईं ओर निकलती है उससे कोटा और बूंदी में, और जो दाईं ओर निकलती है वो कोटा, बारा और एमपी में। ठीक है दोस्तों, आगे चलो। गांधी सागर बांध जो प्रथम चरण है इसका 1959 में मध्य प्रदेश के मंदसौर जिले के मानपुरा और भानपुरा पठारों के मध्य बनाया गया है। जो गांधी सागर बांध परियोजना है इससे हमें 115 मेगावाट विद्युत का उत्पादन होता है दोस्तों, और यह बांध राजस्थान के किसी भी जिले में नहीं है दोस्तों। आगे बात करें राणा प्रताप सागर बांध रावत भाटा के चूलिया जलप्रपात के पास में स्थित है और कनाडा के सहयोग से परमाणु विद्युत गृह बनाया गया। यह राजस्थान का प्रथम विद्युत गृह है दोस्तों, राजस्थान का प्रथम परमाणु विद्युत गृह है जो तारापुरा महाराष्ट्र में बनाया गया है। भराव क्षमता इसकी बहुत अधिक है दोस्तों, और 1970 में इसको निर्माण कराकर राष्ट्र को सौंप दिया गया। तो ये चीजें इंपॉर्टेंट थी इसके लिए। अब हम बात करेंगे जवाहर सागर बांध, जो कहाँ पे है दोस्तों? जवाहर सागर बांध जो है बोरावास कोटा में स्थित है। कहाँ पे? बोरावास कोटा में। और यह एक पिकअप बांध है। कौन सा बांध है? पिकअप बांध है दोस्तों। आगे बात करें इंदिरा गांधी नहर परियोजना की। अब हम बात करने जा रहे हैं most important part Indira Gandhi नहर परियोजना की। इंदिरा गांधी नहर परियोजना के बारे में एंड टू एंड डिटेल में डिस्कस करेंगे दोस्तों। ठीक है, तो आप देख रहे हो दोस्तों, अगर आपको मेरी जो पढ़ा रहा हूँ, मेरा जो कंटेंट है वो आपको समझ में आ रहा है तो प्लीज आप जो है राजस्थान जियोग्राफी में मैंने राजस्थान की नदियां, राजस्थान की झील और उनके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस प्लस राजस्थान का परिचय भी करवा दिया है। तो मेरी रिक्वेस्ट है आप वो वीडियो भी जरूर जरूर देखें दोस्तों।
जो इंदिरा गांधी नहर परियोजना है उसकी आधारशिला गृह मंत्री गोविंद वल्लभ पंत ने 31 मार्च 1958 में रखी थी। देखो, जो इंदिरा गांधी नहर परियोजना है उसकी आधारशिला गृह मंत्री जो थे गोविंद वल्लभ पंत, गोविंद वल्लभ पंत जो है वो गृह मंत्री थे, उन्होंने 31 मार्च 1958 में रखी थी। सर्वप्रथम पानी उप, उपराष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन ने जो है 11 अक्टूबर 1961 को नौरंगदेसर हनुमानगढ़ में छोड़ा था। कहाँ छोड़ा? सबसे पहले जो पानी है दोस्तों वो उपराष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी जो थे भारत के उपराष्ट्रपति, उन्होंने 11 अक्टूबर 1961 में नौरंगदेसर हनुमानगढ़ में छोड़ा था। इसका जो मूल नाम या प्राचीन नाम था वो है राजस्थान नहर। इसको राजस्थान नहर के नाम से जाना जाता था, लेकिन 2 नवंबर 1984, सेकेंड नवंबर 1984, 2 नवंबर 1984 में इसका नाम इंदिरा गांधी नहर कर दिया। पहले क्या था इसका नाम? पहले इसका नाम था राजस्थान नहर और इसका नाम परिवर्तन कब हुआ? 2 नवंबर 1984 में इसका नाम बदलकर इंदिरा गांधी नहर परियोजना कर दिया गया। ठीक है, तो कोई कंफ्यूजन यहां तक आपको दोस्तों? इंदिरा गांधी नहर परियोजना की आधारशिला गृह मंत्री गोविंद वल्लभ पंत ने 31 मार्च 1958 में रखी थी। ठीक है, आगे देखो, सर्वप्रथम जो पानी है दोस्तों वो उपराष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन ने 11 अक्टूबर 1961, 1961 यानी 3 साल के बाद 1961 में नौरंगदेसर हनुमानगढ़ में छोड़ा। देखो, अब आपको दो बात इससे मैंने आपको समझाई है दोस्तों। इंदिरा गांधी नहर परियोजना की आधारशिला किसने रखी? गोविंद वल्लभ पंत जो गृह मंत्री थे, और 1961, 11 अक्टूबर 1961 में जो पानी है वो भारत के उपराष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन द्वारा नौरंगदेसर हनुमानगढ़ में छोड़ा गया। ठीक है, तीसरी बात मैंने आपको बताई दोस्तों कि इसका मूल नाम तो राजस्थान नहर था, लेकिन 2 नवंबर 1984, सेकेंड नवंबर 1984 को इसका नाम बदलकर इंदिरा गांधी नहर हो गया। तो ये तीन चीजें आपको एकदम क्लियर हो गई होगी। पहला कि गोविंद बल्लभ पंत ने आधारशिला रखी, जो एक गृह मंत्री थे। पानी डॉक्टर सर्वोपल्ली राधाकृष्णन जी ने छोड़ा, जो कि उपराष्ट्रपति थे, और कहाँ छोड़ा? नौरंगदेसर हनुमानगढ़ में छोड़ा। तीसरी बात हमने कहा, जो इसका मूल नाम था वो था राजस्थान नहर। बाद में 2 नवंबर 1984, सेकेंड नवंबर 1984 को इंदिरा गांधी नहर कर दिया गया। आगे देखो, इसको राजस्थान की मरुगंगा व राजस्थान की जीवन रेखा कहते हैं। राजस्थान की मरुगंगा या राजस्थान की जीवन रेखा कहा जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, इस परियोजना के जनक कौन है? कंवर सेन जो है वो इंदिरा गांधी नहर परियोजना के जनक कहलाते हैं। देखो, दो चीजें और इंपॉर्टेंट मैंने आपको बता दी। जो इंदिरा गांधी नहर परियोजना है, इसको राजस्थान की मरुगंगा या राजस्थान की जीवन रेखा भी कहा जाता है। राजस्थान की मरुगंगा कह दो या राजस्थान की जीवन रेखा कह दो, ये दोनों नाम ही है दोस्तों। उसके बाद जो इसके जनक हैं, जो ये परियोजना है इंदिरा गांधी नहर परियोजना, इसके जनक कंवर सेन है। कौन है? कंवर सेन। नदी सतलज और व्यास नदी, दो नदियां हैं दोस्तों, सतलज और व्यास नदी। उद्देश्य क्या है? सिंचाई व पेयजल की आपूर्ति करना, जो इसका एकमात्र उद्देश्य है, सिंचाई करना और पीने वाले जल की आपूर्ति करना, यानी पानी जो पीना है उसकी हमें आपूर्ति करना है और इस जो इंदिरा गांधी नहर परियोजना से सिंचाई करनी है दोस्तों। दो चरणों में इसका निर्माण हुआ। अभी हम बात करेंगे प्रथम चरण की। पहले प्रथम चरण जो है वो तीन सौ तिरानवे, थ्री नाइन्टी थ्री किलोमीटर लंबा है। प्रथम चरण कितना है? 393 किलोमीटर। फर्स्ट फेज जो है, प्रथम चरण का फर्स्ट फेज फीडर नहर 204 किलोमीटर हरिके बैराज और मसीतावाली हनुमानगढ़ में है। जो प्रथम चरण है दोस्तों, इसके भी दो फेज हैं। फेज नंबर वन फीडर नहर हरिके बैराज मस्तावाली हनुमानगढ़ में है और इसकी लंबाई 204 किलोमीटर है। सेकेंड फेज जो है मुख्य नहर है दोस्तों, उसकी लंबाई है 189 किलोमीटर और मस्तावाली हनुमानगढ़ और दांतौर बीकानेर में है दोस्तों।
चरण समझ में आए? दो चरण हैं, दो चरण में से पहले चरण की बात कर रहे हैं। पहले चरण में दो फेज हैं। कितने फेज हैं? दो फेज। फर्स्ट फेज में फीडर नहर 204 किलोमीटर और हरिके बैराज और मसीतावाली हनुमानगढ़ में है, ठीक है। जो सेकंड फेज है वो मुख्य नगर 189 किलोमीटर की है दोस्तों, और जो है मसीतावाली हनुमानगढ़ में और दांतौर बीकानेर में है। ये इसका second phase. First phase 393 kilometre, second phase 189 kilometre. अब हम बात करेंगे द्वितीय चरण की। द्वितीय चरण कितना लंबा है? 256 किलोमीटर, जो दांतौर, मोहनगढ़ जैसलमेर और गढ़बोड़ बाड़मेर में है दोस्तों। जो सेकंड चरण है वो दांतौर बीकानेर, मोहनगढ़ जैसलमेर और गडरा रोड बाड़मेर, इसको जीरो पॉइंट भी कहा जाता है। किसको? गडरा रोड बाड़मेर को जीरो पॉइंट भी कहा जाता है दोस्तों। कोई कंफ्यूजन यहाँ तक? एक बार हम इसका रिवीजन कर लेते हैं। ये थोड़ा बड़ा है और ये थोड़ा समझने वाला है दोस्तों, ठीक है। तो जो इंदिरा गांधी नहर परियोजना है इसकी आधारशिला गृह मंत्री गोविंद बल्लभ पंत द्वारा रखी गई थी। कब? 31 मार्च 1958 में। लेकिन इसका जो पानी है वो डॉक्टर राधा, डॉक्टर सर्वोपल्ली राधाकृष्णन ने 11 अक्टूबर 1961 में हनुमानगढ़ नौरंगदेसर में छोड़ा था। तीसरी बात जो है, इसका मूल नाम तो राजस्थान नहर था, बाद में जो दो नवंबर, दो नवंबर उन्नीस सौ चौरासी में इंदिरा गांधी नहर परियोजना इसका नाम रखा गया। इसको राजस्थान की मरुगंगा या राजस्थान की जीवन रेखा कहा जाता है दोस्तों। परियोजना के जनक कौन है? इस परियोजना के जनक कंवर सेन है। कौन है? कंवर सेन जो है वो इस परियोजना के जनक हैं। नदी कौन सी? सतलज और व्यास नदी पर बना हुआ है दोस्तों। उद्देश्य क्या है? सिंचाई और पेयजल, सिंचाई करना और पीने योग्य पानी की आपूर्ति करना, ये दोनों ही इसका मकसद है। क्या क्या? सिंचाई करना और पीने योग्य पानी की आपूर्ति करना। दो चरणों में इसका निर्माण हुआ है, प्रथम चरण और द्वितीय चरण। प्रथम चरण है तीन सौ तिरानवे किलोमीटर, जो फर्स्ट फेज और सेकंड फेज दो फेज हैं। फर्स्ट फेज फीडर नहर जो 204 किलोमीटर है, हरिके बैराज और मस्तावाली हनुमानगढ़ में है। सेकंड फेज मुख्य नग, मुख्य नहर वो 189 किलोमीटर है, मसीतावाली हनुमानगढ़ और दांतौर बीकानेर में है।
जो सेकंड चरण है इसका वो दांतौर बीकानेर, मोहनगढ़ जैसलमेर और गढ़रा रोड, गढ़रा रोड बाड़मेर, जिसको जीरो पॉइंट कहा जाता है, यहाँ पर है। और इसकी लंबाई 256 किलोमीटर और फेज वन की लंबाई जो है तीन सौ, अ, नाइ-, थ्री नाइन्टी थ्री किलोमीटर है और सेकंड चरण की 256 किलोमीटर है दोस्तों। तो अब हम देख रहे हैं कि जो इंदिरा गांधी नहर परियोजना की कुल लंबाई छह सौ उनचास किलोमीटर, इसकी अगर कुल लंबाई की बात करी जाए तो वो है 650 से एक कम छह सौ उनचास किलोमीटर इंदिरा गांधी नहर परियोजना की कुल लंबाई है। अब इसमें 7 लिफ्ट नहर बनी हुई है जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों। एक चीज ये भी ध्यान रखना, जो कंवर सेन है वो ही इंदिरा गांधी नहर परियोजना के जनक कहलाते हैं। तो 7 लिफ्ट नहर परियोजना है, सभी लिफ्ट जो है बाईं ओर से निकलती है क्योंकि बाईं ओर का धरातल ऊंचा है। तो इंदिरा गांधी नहर परियोजना में कितनी लिफ्ट है, कितनी लिफ्ट नहर? 7 लिफ्ट नहर। सारी की सारी लिफ्ट नहर बाईं ओर से निकलती है दोस्तों। और क्यों? क्योंकि बाईं ओर का जो धरातल है वो ऊंचा है। पहला आता है चौधरी कुंभाराम लिफ्ट। चौधरी कुंभाराम जो लिफ्ट है वो झुंझुनू, चूरू, हनुमानगढ़ और बीकानेर में है। ठीक है, चौधरी कुंभाराम लिफ्ट झुंझुनू, चूरू, हनुमानगढ़ और बीकानेर। कंवर सेन लिफ्ट जो है वो श्री गंगानगर और बीकानेर। पन्नालाल बारूपाल जो है वो नागौर और बीकानेर। तेजाजी लिफ्ट जो है बीकानेर के अंदर है। डॉक्टर करणी सिंह जो है वो जोधपुर और बीकानेर में है। कहाँ पे? जोधपुर और बीकानेर में। कौन? डॉक्टर करणी सिंह। गुरु जम्भेश्वर जैसलमेर, जोधपुर और बीकानेर में। गुरु जम्भेश्वर जैसलमेर, जोधपुर और बीकानेर। जय नारायण व्यास जयपुर और जैसलमेर और जोधपुर में। जय नारायण व्यास जो, अ, है वो है जैसलमेर में और जोधपुर में। ठीक है, तो एक बार और देखते हैं दोस्तों, कितनी 7 लिफ्ट नहर है। सारी की सारी लिफ्ट नहर बाईं ओर से निकलती है क्योंकि बाईं ओर का धरातल ऊंचा है। तो पहला है चौधरी कुंभाराम लिफ्ट। चौधरी कुंभाराम लिफ्ट झुंझुनू, चूरू, हनुमानगढ़ और बीकानेर। झुंझुनू, चूरू, हनुमानगढ़ और बीकानेर। दूसरा है कंवर सेन। कंवर सेन लिफ्ट जो है श्री गंगानगर प्लस बीकानेर। पन्नालाल बारूपाल जो है वो नागौर और बीकानेर। तेजाजी जो लिफ्ट है ओनली बीकानेर में है।
डॉक्टर करणी सिंह जो है वो बीकानेर और जोधपुर में है। गुरु जाम्बेश्वर जो है दोस्तों जैसलमेर, जोधपुर और बीकानेर, जैसलमेर, जोधपुर और बीकानेर। जय नारायण व्यास जो है वो जैसलमेर और जोधपुर में है। अब देखो कुछ फैक्ट। कंवर सेन लिफ्ट जो है मित्रों वो इंदिरा गांधी नहर परियोजना की प्रथम लिफ्ट, सबसे लंबी लिफ्ट परियोजना है। कौन सी? कंवर सेन। कंवर सेन ही इंदिरा गांधी नहर परियोजना के जनक हैं, इसलिए कंवर सेन लिफ्ट परियोजना जो है इंदिरा गांधी नहर परियोजना की प्रथम लिफ्ट है और सबसे लंबी लिफ्ट है, पहली लिफ्ट और सबसे लंबी लिफ्ट। बीकानेर नगर की जीवन रेखा कहा जाता है कंवर सेन लिफ्ट को। कंवर सेन लिफ्ट को बीकानेर नगर की जीवन रेखा, इंपॉर्टेंट है, 5 स्टार बना लो। जो इंदिरा गांधी नहर परियोजना है वो बीकानेर की जीवन रेखा कहलाती है। आगे बात करें पन्ना लाल बारूपाल। पन्ना लाल बारूपाल जो है इसका प्राचीन नाम था गजनेर लिफ्ट। बीकानेर नागौर में जल की आपूर्ति करती है और इसका प्राचीन नाम है गजनेर लिफ्ट है दोस्तों। पन्नालाल बारूपाल का प्राचीन नाम Gajner lift. Doctor Karni Singh lift नहर जो है इसका प्राचीन नाम कोलायत लिफ्ट नहर है। डॉक्टर करणी सिंह जो लिफ्ट नहर था इसका प्राचीन नाम क्या है? कोलायत लिफ्ट नहर। और जय नारायण व्यास लिफ्ट जो है दोस्तों इसका प्राचीन नाम पोकरन लिफ्ट नहर है। क्या है? पोकरन लिफ्ट नहर इसका प्राचीन नाम था। किसका? जय नारायण व्यास लिफ्ट का। तो अब आपको समझ में आ गया दोस्तों, जो कंवर सेन लिफ्ट है वो इंदिरा गांधी नहर परियोजना की प्रथम और सबसे लंबी लिफ्ट परियोजना। तेजाजी सबसे छोटी, सबसे लंबी हो गई कंवर सेन, सबसे छोटी हो गई तेजाजी। और जो तेजाजी है लिफ्ट परियोजना वो केवल बीकानेर में ही पानी देती है। पन्ना लाल बारूपाल इसका प्राचीन नाम था गजनेर लिफ्ट। और डॉक्टर करणी सिंह लिफ्ट नहर इसका प्राचीन नाम था कोलायत लिफ्ट नहर। जय नारायण व्यास लिफ्ट जो है इसका प्राचीन नाम पोकरन लिफ्ट नहर है दोस्तों। तो इसी से ही जो राजस्थान की सिंचाई है उसका पार्ट वन कंप्लीट हो गया। पार्ट टू हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे दोस्तों। फिर इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी देखेंगे हम, ठीक है। तो एक बार फटाफट क्विक रिव्यू करते हैं दोस्तों, चलो मेरे साथ, जिससे आपको चीजें याद रहेगी। जो राजस्थान की सिंचाई परियोजना है उनके अलग अलग माध्यम है। पहला माध्यम है नलकूप, जो 42% है, उससे सिंचाई होती है नलकूप से। नहर 30% सिंचाई होती है, कुओं से 24% सिंचाई होती है, तालाबों से 1% सिंचाई होती है। सर्वाधिक सिंचाई नलकूप और कुओं के द्वारा जयपुर में, नहर के द्वारा गंगा नगर में और तालाब के द्वारा भीलवाड़ा में। हम बात करेंगे भाखड़ा नांगल बहुउद्देशीय परियोजना, जो पंजाब, हरियाणा और राजस्थान की संयुक्त परियोजना है। सतलज नदी पर बना हुआ है और इस परियोजना से राजस्थान का हनुमानगढ़ जिला लाभान्वित होता है। सतलज नदी पर दो बांध बने। पहला बांध भाखड़ा बांध 17 नवंबर 1948 में, जिसकी आधारशिला पंडित जवाहरलाल नेहरू ने रखी थी। यह भारत का सबसे ऊंचा गुरुत्वीय बांध था और नेहरू जी ने इसको चमत्कारी विराट वस्तु कहा था। दोस्तों, भाखड़ा नांगल बांध भारत की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय परियोजना है। दोस्तों, भाखड़ा बांध जो है बिलासपुर हिमाचल प्रदेश में है। नागल बांध रोपड़ पंजाब में, इसको उन्नीस सौ बावन, 1952 में किया गया था। इसकी ऊंचाई 29 मीटर की है। दोस्तों, अब हम बात कर रहे हैं माही बजाज सागर बांध, जो राजस्थान और गुजरात के सहयोग से चल रहा है। इन दोनों की संयुक्त प्रोजेक्ट है। राजस्थान को 45% मिलेगा और गुजरात को 55%। माही बजाज सागर परियोजना से गुजरात सिटी को लाभान्वित है। दोस्तों, अब हम बात करेंगे राजस्थान के बिहाफ में, तो यह जो है माही नदी पर स्थित है और आदिवासी क्षेत्रों को लाभान्वित पहुंचाता है या आदिवासी क्षेत्रों को लाभ देता है। कौन? माही बजाज सागर परियोजना। सर्वाधिक लाभ जो है वो बांसवाड़ा जिले को मिलता है। कौन से जिले को? बांसवाड़ा जिले को मिलता है। माही बजाज सागर पर तीन बांध बनाए गए हैं। पहला बांध माही बजाज सागर बांध, जो बोड़खेर खेड़ा बांसवाड़ा में स्थित है। राजस्थान की सबसे लंबी बांध परियोजना है ये दोस्तों, और आदिवासी क्षेत्र की बहुउद्देशीय परियोजना भी है। माही बजाज सागर बांध जो है बोड़खेरा बांसवाड़ा में और राजस्थान की यह सबसे लंबी बांध परियोजना।
कागदी पिकअप बांध जो कि स्थित है बांसवाड़ा में और ये माही का पिकअप बांध कहलाता है। कढ़ाना बांध जो स्थित है गुजरात में और नदी जो है माही नदी पर जल विद्युत का उत्पादन होता है। ठीक है, एक चीज हम इसमें से मिस कर गए दोस्तों, ये वाली चीज कि इसमें से माही बजाज सागर परियोजना से जितना भी विद्युत हो 100% विद्युत राजस्थान को ही मिलेगा दोस्तों। ठीक है, अब हम बात करेंगे चंबल नदी घाटी परियोजना की, जो मध्य प्रदेश और राजस्थान की 50-50 परियोजना है। 1953 से 54 में चली थी दोस्तों के मध्य बनी। इसके 3 चरण बने और टोटल विद्युत जो है वो 386 मेगावाट, 193 मेगावाट मध्य प्रदेश को और 193 मेगावाट राजस्थान को मिलेगा। प्रथम चरण में गांधी सागर बांध और कोटा बैराज, द्वितीय चरण में राणा प्रताप सागर बांध, तृतीय चरण में जवाहर सागर बांध। कोटा बैराज क्या है? एक सिंचाई बांध है, चंबल नदी की सिंचाई बांध कहा जाता है। दो नहरें निकलती है, बाईं वाली नहर कोटा बूंदी की और दाईं वाली नहर कोटा बारा और एमपी की। गांधी सागर बांध परियोजना प्रथम चरण 1959 में मध्य प्रदेश के मंदसौर जिले में मानपुरा और भानपुरा पठार के मध्य स्थित है। 115 मेगावाट विद्युत का उत्पादन होता है और यह बांध राजस्थान के किसी भी जिले में नहीं है। हम बात कर रहे हैं राणा प्रताप सागर बांध, जो कि रावत भाटा के चूलिया जलप्रपात में स्थित है। कनाडा के सहयोग से परमाणु विद्युत गृह बनाया गया है। यह राजस्थान का प्रथम परमाणु विद्युत गृह है दोस्तों। भराव क्षमता इसकी बहुत ज्यादा है और 1970 में जो है इसे राष्ट्र को सौंप दिया गया। जवाहर सागर बांध बोरावास कोटा में, यह एक पिकअप बांध है, बस इतना ध्यान रखो। अब आते हैं हम इंदिरा गांधी नहर परियोजना पे दोस्तों। इंदिरा गांधी नहर परियोजना की आधारशिला गृह मंत्री जो है गोविंद बल्लभ पंत ने 31 मार्च 1958 में रखी। सर्वप्रथम पानी जो डॉक्टर उपराष्ट्रपति हैं, डॉक्टर उपराष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन ने 11 अक्टूबर 1961 मतलब कि 3 साल बाद नौरंगदेसर हनुमानगढ़ में छोड़ा। इसका मूल नाम राजस्थान नहर था, लेकिन 2 नवंबर उन्नीस सौ चौरासी में नाम गांधीनगर रखा गया।
इसको राजस्थान की मरुगंगा और राजस्थान की जीवन रेखा कहा जाता है। परियोजना का जनक कौन थे? कंवर सेन जो है इस परियोजना के जनक थे। नदी सतलज और व्यास नदी। ठीक है, उद्देश्य सिंचाई और पेयजल की आपूर्ति करना। अब दो चरण देखो दोस्तों, प्रथम चरण तीन सौ तिरानवे किलोमीटर का था और द्वितीय चरण दो सौ छप्पन किलोमीटर का था दोस्तों। जो इंदिरा गांधी नहर परियोजना की कुल लंबाई 650 किलोमीटर है। सात लिफ्ट नहर है इसमें। पहला है चौधरी कुंभाराम लिफ्ट जो झुंझुनू, चूरू, हनुमानगढ़ और बीकानेर में। दूसरा है कंवर सेन जो श्री गंगानगर और बीकानेर में जल पहुंचाता है। पन्नालाल बारूपाल नागौर और बीकानेर। तेजा जी लिफ्ट ओनली बीकानेर में। डॉक्टर करणी सिंह जैसल, डॉक्टर करणी सिंह जो जोधपुर और बीकानेर में। गुरु जाम्भेश्वर जैसलमेर, जोधपुर और बीकानेर। जय नारायण व्यास जो कि जैसलमेर और जोधपुर में है। कंवर सेन लिफ्ट जो है दोस्तों वो इंदिरा गांधी नहर परियोजना की प्रथम लिफ्ट और सबसे लंबी लिफ्ट है। इसको बीकानेर की जीवन रेखा कहा जाता है और कंवर सेन ही इंदिरा गांधी नहर परियोजना के जनक थे दोस्तों। तेजाजी सबसे छोटी लिफ्ट परियोजना है। पन्नालाल बारूपाल प्राचीन नाम है इसका गजनेर लिफ्ट। इसका प्राचीन नाम क्या है? Gajner lift. Doctor Karni Singh lift परियोजना का प्राचीन नाम कोलायत लिफ्ट है और जय नारायण व्यास लिफ्ट का प्राचीन नाम पोखरन लिफ्ट नहर है दोस्तों। तो इसी से ही जो राजस्थान की सिंचाई परियोजना का पार्ट वन कंप्लीट होता है दोस्तों। अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसका पार्ट टू भी आएगा और इसके इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस भी करवाए जाएंगे। तो मित्रों मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, आप मेरे चैनल के वीडियोस को देखो, आपको समझ में आएगा। मैं एक एक टॉपिक आपको पूरा क्लियर करवा रहा हूँ विथ क्वेश्चंस के साथ में, ठीक है। तो आज के लिए क्लोज करते हैं दोस्तों। Thank you friend, have a nice day, bye bye.